नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepiusayurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम बताएंगे covid-19 से लड़ने के लिए और इस समय अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए Ayush Mantralay ने कौन-कौन से उपाय बताए, कैसे अपनी देखभाल करें तो हमारी इम्यूनिटी बढ़ेगी, इन सारी बातों की चर्चा हम इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। Ayush Mantralay ने covid-19 वैश्विक महामारी के समय एक Advisory जारी की है, जिसमें बताया गया है कि इसे फॉलो करके आप अपनी इम्यूनिटी को कैसे बूस्ट कर सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, देखते हैं इस वीडियो के माध्यम से और समझने की कोशिश करते हैं। परहेज और बचाव ही सबसे बड़ी इसकी उपाय हैं जब तक कोई दवा जारी नहीं की जाती है। इसके अलावा पीने में हमें गर्म पानी का इस्तेमाल प्रतिदिन करना चाहिए। अपनी दैनिक दिनचर्या जो भी है, हमारी लाइफ स्टाइल है जो अस्त व्यस्त हो चुकी है, उस लाइफ स्टाइल को अब बदलने की बारी आ गई है। अब वो समय आ गया है कि हम अपना लाइफ स्टाइल चेंज करें और उस लाइफ स्टाइल में कुछ नया चीज़ ऐड करें, जैसे डेली गर्म पानी का इस्तेमाल करना, प्रतिदिन कम से कम आधा घंटा से लेकर 45 मिनट तक एक्सरसाइज करना। एक्सरसाइज में दोस्तों योगासन है, प्राणायाम है, ध्यान है, इन सारे एक्सरसाइज को करना ज़रूरी है। खाने में हल्दी का उपयोग, धनिया, लहसुन, जीरा, मसालों का इस्तेमाल ज़रूर करें। डेली च्यवनप्राश लें, यदि शुगर के पेशेंट हैं तो शुगर फ्री च्यवनप्राश लें। हर्बल टी या आयुर्वेदिक काढ़ा का इस्तेमाल ज़रूर करें। इसके अलावा गोल्डन मिल्क का इस्तेमाल करें। डेली दूध में हल्दी मिलाकर ज़रूर पिएं। पुदीने के ताज़े पत्ते या अजवाइन का एक बार स्टीम भाप ज़रूर लें। लौंग और शहद का भी इस्तेमाल करें, काली मिर्च का भी इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, इस समय हमें अपनी इम्यूनिटी बढ़ानी है। अभी फ़िलहाल में गर्मी का समय है, इस समय पानी वाले फल का भी इस्तेमाल करें, जैसे खरबूजा हुआ, ककड़ी हुआ, खीरा हुआ, क्योंकि हमारे शरीर में पानी की भी कमी हो सकती है, इसलिए पानी वाले फलों का इस्तेमाल अत्यधिक मात्रा में करें। इसके अलावा विटामिन सी का इस्तेमाल करें, जिसमें कि नींबू है, संतरा है, ये सारे फलों का इस्तेमाल ज़रूर करें जिसमें कि विटामिन सी अवेलेबल हो। इसके अलावा हमें अपने खाने में दही का, छाछ का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए ताकि हमारी इम्यूनिटी बूस्ट रहे। दही जो है ये काफ़ी ठंडा होता है, हमें गर्मी के समय में ये ठंडक पहुंचाएगी।
तो दोस्तों, इन सारी बातों का हम फॉलो करके Ayush Mantralay द्वारा दी गई जो Advisory है उसको फॉलो करके हम अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों आपको ये जानकारी Ayush Mantralay के द्वारा जो दी गई है वो आपको अच्छी लगी हो, आपको समझ में आई हो और आप इसे फॉलो करें। तो मिलते हैं दोस्तों नई जानकारी और नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।